हे गाइस, तो कैसे हो यार। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन की जो स्क्रीन है उसको आप स्ट्रीम कर सकते हो अपने laptop हो गया या फिर अपने डेस्कटॉप के अंदर, वो भी 60 FPS में और 1080 के resolution के साथ। इसमें आपको कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अपने फ़ोन के अंदर आपको खाली बस एक कुछ MB की एक फाइल होगी, वो आपको अपने कंप्यूटर के अंदर डाउनलोड करना होगा और आपको अपने फ़ोन में USB डीबगिंग को ऑन करना होगा और आपको अपने USB केबल के साथ उसको अपने फ़ोन को अटैच करना है अपने laptop या कंप्यूटर के साथ, और बस दैट्स इट. इसके बाद आप अपने पूरी मोबाइल की स्क्रीन को अपने laptop के अंदर या अपने डेस्कटॉप के अंदर आप स्ट्रीम कर पाओगे और उसको आप OBS में भी चला के आप मतलब अपने यूट्यूब चैनल पे अगर अगर आप कोई भी गेम की स्ट्रीम करना चाहते हो तो आप वो भी कर पाओगे। इसमें आप अपने फोन को भी कंट्रोल कर पाओगे अपने laptop से ही, जब उसमें आपको स्ट्रीम हो रहा होगा तब। और इसमें आपको लेटेंसी बिल्कुल देखने को नहीं मिलती, मतलब होगी तो भी इतने मिली सेकंड्स की लेटेंसी होगी तो आपको पता भी नहीं चलता है। तो चलिए मैं आपको अपने laptop स्क्रीन पर ले जाता हूँ, आपको बता देता हूँ आपको कैसे क्या सब कुछ सेटअप करना है। तो गाइस, जैसा कि मैं अपने laptop स्क्रीन पर आ चुका हूँ और मैंने यहाँ पे मेरा एक ब्राउजर खोला हुआ है। आप अपना कोई भी ब्राउजर को ओपन कर सकते हो, क्रोम, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको इसमें सर्च करना है S C R S C R C P Y GitHub. Okay, ये नीचे आ गया है, तो आपको लिखना है S C R C P Y. आप यहाँ पे देख सकते हो S C R C P Y. इसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर का जो लिंक आएगा गिटहब की रिपोजिटरी है, ये आपको इसको ओपन करना है। ये Genie mobile slash S C R C P Y करके लिखा होगा, आपको इसको ओपन करना है। देन आपके पास ये पूरा गिटहब का पेज खुलेगा, गिटहब की रिपोजिटरी है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको नीचे जाना है थोड़ा और आपको यहाँ पे एक विंडोज का एक मतलब हेडिंग दिखेगी विंडोज की, ठीक है। उसमें आपको नीचे ये जो लिंक मिलेगा एक जिप फाइल है, आपको इसको डाउनलोड करना है। तो मैंने इसको पहले से कर रखा है, लेकिन मैं आपको करके बता बता देता हूँ। देखिए एक 25 MB की फाइल है। तो गाइस जब आपकी वो जिप फाइल डाउनलोड हो जाएगी तो उसके बाद आपको उसको अपने जिस भी फोल्डर में डालना है वहां डाल के उसको आप एक्सट्रैक्ट कर लेना, मतलब उसको जिप से अनजिप कर लेना। उसके बाद आपको इसमें कुछ ये वाली फाइल्स मिलेगी सारी, ये मैंने एक्सट्रैक्ट करके रखा हुआ है। और आपको यहाँ पे क्या करना है, ये जो S C R C P Y dot E X E करके फाइल है ना, आपको इसको सिंपली रन करना है। लेकिन इससे पहले आपको अपने फोन को यूएसबी के साथ, मतलब अपने laptop के साथ इसको कनेक्ट करना है। साथ में अपने फोन में डेवलपर ऑप्शन को ऑन करना है और उसमें जाके यूएसबी डीबगिंग को आपको ऑन करना है। अगर आपको ये नहीं पता आपको कैसे करना है तो आप अपने फोन की सेटिंग में जाइएगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको अबाउट फोन में जाना, उसके बाद आपको वहाँ पे बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिलेगा। आप उस पर 4 से लेके 7 बार टैप करोगे तो आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। उसके बाद अपने फोन की जो भी आपका फोन का मॉडल है उसके हिसाब से आप देख सकते हो यूट्यूब पे या फिर गूगल पे सर्च करके आपको कहाँ डेवलपर ऑप्शन को कहाँ मिलेगा वो। उसके बाद आपको इसमें जाके यूएसबी डीबगिंग का ऑप्शन को उसको ऑन करना है बस। उसके बाद आपको यहाँ आके ये जो S C R C P Y की ये जो ई एक्स ई फाइल है आपको इसको एग्जीक्यूट कर देना है, मतलब इस पर डबल क्लिक करके इसको चालू कर देना है।
तो गाइस ये देखिए मतलब मैं अपने फ़ोन से भी रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ, ये पूरा मतलब रिकॉर्डिंग वगैरह चल रही है। तो ये आप अल आप देख सकते हो मैं यहाँ पे बोल भी रहा हूँ ना, तो मेरे को मतलब कुछ भी लेटेंसी नहीं दिख रही है कि मैं बोल मतलब मेरी एक और जो रिकॉर्डिंग है वो आपको साइड में भी यहाँ पे दिख रही है और मेरे फ़ोन में भी चल रही है, तो आपको मतलब बिल्कुल भी लेग नहीं दिख रहा। तो गाइस ये था इस वीडियो में आज के लिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको कुछ काम आई हो तो इसको जरूर लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना इस चैनल को। सब्सक्राइब करो यार भाई साहब, क्या कर रहे हो तुम, ठीक है, सब्सक्राइब कर देना। और मैंने अभी कल ही एक वीडियो डाली है तो आप उसको भी जाके चेकआउट कर सकते हो। मतलब लॉकडाउन के ऊपर एक शॉर्ट फिल्म टाइप मैंने बनाई है, मतलब बनाई थी, अब इस पर भी अपलोड कर दी है, तो देख लेना, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, बाय।